और दोस्तों कैसे हो आप लोग, होप सब कुछ अच्छा ही होगा। चलो आज एक नए वीडियो में हम लोग कुछ नया डिस्कस करेंगे। नया तो नहीं, ये मैंने पहले ऑलरेडी रिव्यू कर रखा है कंप्लीट माउस का वीडियो, उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। ये एक wireless gaming mouse है जो एग्जैक्टली मेरे Instagram पर मेरे सब्सक्राइबर्स ने मेरे को कमेंट करके पूछा कि यार आ, ये जो ZEBRONICS Zeb-Reaper है, स्पेशली जो आपने ऑलरेडी रिव्यू कर रखा था कंप्लीट माउस सेगमेंट में, प्लीज़ क्या आप इसका अलग से कंप्लीट वीडियो बना दोगे, बिकॉज आपने इसका कंप्लीट अभी तक कोई भी यूट्यूब पर इसका कंप्लीट अनबॉक्सिंग या रिव्यू नहीं कर रखा है कि ये माउस लेने लायक है कि नहीं। ये almost rupees thirteen twenty nine rupees का वायरलेस माउस आता है जो कि एक्चुअली में मार्केट लीडिंग है, मतलब in terms of price and जो ये लुक आपको देखता है। चलो इसको एक बार खोल कर देख लेते हैं। ऐसे आप उस वीडियो को भी चेक कर सकते हो जिसमें मैंने और कंपेरिजन कर रखा है। बॉक्स में ज़्यादा कुछ तो नहीं, बट एक प्यारा सा माउस आपको देखने को मिल जाता है। लुक वाइज नो डाउट ये अच्छा माउस है एक, जो आपको एक ब्लैक फिनिश के साथ, पियानो ब्लैक फिनिश के साथ मिल जाता है। और कंप्लीट आपको जो साइड में है वो एक आप देख सकते हो कि साइड में आपका जो है ये है काइंड ऑफ रबराइज्ड फील है, मैट फिनिश है, और ये आपका ग्लॉसी फील आपको मिल जाता है। साथ ही साथ रेड बटन बटन का जो इसका फील है ना, रेड बटन का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा लगता है। एक आपको 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का रिसीवर मिल जाता है। आज के डेट में ये यूएसबी टाइप ए का मतलब बनता नहीं है, एटलीस्ट सी टाइप चार्जर तो बनता ही है यार, आपको यही यूज़ करना चाहिए। बस ठीक है, माउस कैसा है इस पर कंसंट्रेट करते हैं। रिसीवर कुछ इतना छोटा सा इसमें आपको मिल जाता है, ठीक है, गायब मत करना। पीछे आप इसको आसानी से रिसीवर को यहाँ पे रख सकते हो, ऑप्शन आपको दिया गया है। आप यहाँ पे रिसीवर को आसानी से रख सकते हो इनकेस आप कहीं कैरी कर रहे हो। माउस लिटरली मैं कहूँ एक देखने में बल्कि माउस लगता है, लेकिन जब हा, हाथ में जो इसका कंफर्ट है ना, you can exactly feel it. मतलब कितना ही एर्गोनॉमिकली ये माउस मेरे को उस वक्त भी काफ़ी अच्छा लगा था। इसीलिए मैं जो इंस्टा पर आप लोगों ने मेरे से पूछा दोस्तों, तो मैं सोचा कि चलो इसका कंप्लीट रिव्यू बना देते हैं। माउस तभी अच्छा होता है, तभी आपको यूज़ करने का मन करता है, गेम खेलने का मन करता है, जब उसका एर्गोनॉमिक्स अच्छा हो। तो लिटरली मैं इस गेम इस माउस को यूज़ करता हूँ अपना Dota two and all game खेलने के लिए। सॉरी दोस्तों, मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाता हूँ वीडियोस अपने गेमिंग वाले, बट जल्दी कोशिश करूँगा कि मैं अपने गेमिंग वीडियोस को भी आप लोगों के सामने लाऊंगा अपने गेमिंग चैनल पर, जो कि आगे चल के देखते हैं। और इस माउस के अगर मैं Overall Feel की बात बताऊँ ना यार, इसमें आपको ये जो zebreaper है जिसमें आपको सेवन बटन लेआउट मिल जाते हैं, एक आपका रैपिड फायर बटन मिल जाता है और दो आपको ये साइड बटन मिल जाते हैं, एंड एक DPI setting 4000 DPI इसमें आप सेट कर सकते हो। Polling rate 500 का आता है, जो कि 500 काफ़ी अच्छा होता है 1329 रुपीज़ में विद 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और इस तरह के माउस सेगमेंट के साथ। बैक पैनल आप देखोगे तो आपको यहाँ पे ऑप्टिकल सेंसर नॉर्मल वाले मिल जाते हैं। बटन जो है इसमें आप चाहो तो एलईडी को ऑन कर लो, अगर आपको बैटरी सेव करना है उसका कोई जरूरत नहीं है, बैटरी ठीक ठाक बैकअप आपको ये दे देता है। बट स्टिल आप चाहते हो कि लाइट ना जलाओ तो आप ऑन मोड में रख सकते हो, ऑन रहेगा बट लाइट नहीं जलेगा। बट अगर आप इसको एलईडी मोड में रखोगे तो ये कुछ इस तरह का ब्लू लाइट आपको दिखाता है।
ये सिंगल एलॉन ब्लू कलर में आपको मिल जाता है। Look wise no doubt RGB होता तो अच्छा होता, बिकॉज आज के डेट में जो वायर्ड माउस है वो आपको इस रेंज में आरजीबी भी दे रहे हैं, बट एक वायरलेस माउस बेस्ट होता है अगर आपको गेमिंग में एक अच्छा फीडबैक मिल जाए तो। अगर ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ के स्पीड के साथ इसका रिसीवर एंड ऑल आपको प्रॉपर Gaming Experience दे देता तो और क्या चाहिए। 4000 DPI में मैं इसका सही बताऊँ तो इसका लैग ना के बराबर है मेरे ख्याल से। आ, जो मैंने चेक किया डोटा 2 एंड अभी आपको मैं गेम खेल के भी दिखाऊंगा, इसमें कौन सा गेम एपेक्स लीजन में इसमें आपको खेल के दिखाऊंगा। नॉर्मली मैं डोटा 2 खेलता हूँ, मुझको कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। एपेक्स लीजन में भी आप चेक कर लेना कि इसका रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है, लैग फ्री माउस है। हाँ, अब बात एक मैंने वीडियो देखा था जिसमें लोग कह रहे थे कि यार ये आ, माउस आपका छः महीने बाद ख़राब हो गया एंड ऑल। भाई वो तो मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट किसी के साथ भी हो सकता है। मेरे हाइपर एक्स का कीबोर्ड ख़राब हो गया आठ हज़ार रुपये का। तो कोई भी जो ऐसी चीज़ें होती हैं वो ख़राब किसी के साथ जल्दी हो सकती हैं, किसी के साथ कुछ वक्त समय लग सकता है। तो वारंटी आपको मिलता है, आप वारंटी भी क्लेम कर सकते हो ZEBRONICS के साथ। इंडियन ब्रांड है भाई, आपको अच्छे से ट्रीट करते हैं, नो डाउट उसमें। हाँ, माउस की बात करें तो चलो इसका एक बार गेम टेस्ट कर लेते हैं। और आप गेमिंग की बात ही कर लें तो यार देखो, मैं ये Tekzer का gaming mouse pad यूज़ करता हूँ अपने नॉर्मली अपने टेबल को डेकोरेट करने के लिए एंड अपने Gaming Experience को बढ़ाने के लिए। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और मैंने रिव्यू भी कर रखा है। बहुत ही बजट फ्रेंड, तीन चार सौ रुपये के अंदर आपको ये फुल लेंथ माउस पैड मिल जाता है। चलो गेम खेल कर देखते हैं। सो, कुछ ऐसा लुक आपको मिलता है इस माउस का अगर आप गेमिंग के साथ यूज़ करते हो, आरजीबी के साथ। लिटरली एक फ्यूचरिस्टिक माउस दिखता है इस प्राइस रेंज में। कोई देख के नहीं कह सकता कि ये माउस आपको थर्टीन ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में मिला है, अनटिल अनलेस वो जाके अमेजॉन पे ना चेक कर ले। माउस कैसा है चलो वो गेम खेल कर दिखते हैं। मेरे को पर्सनली मैं छः महीने से यूज़ कर रहा हूँ, जब भी मैंने इसको गेम खेला है I felt very good about it. चलो एक बार गेम में आपको लाइव चेक करके दिखाता हूँ। और आपको बता देता हूँ गेम स्टार्ट करने के पहले कि इस लैपटॉप का वीडियो जल्दी आने वाला है चैनल पर, जो कि है ले, लेनोवो का Legion i seven twelve generation thirty sixty one fifty T G P के साथ। इस लैपटॉप का रिव्यू जल्दी आने वाला है, तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। चलो अब गेम पर आते हैं। तो एग्जैक्टली इसका जो माउस नॉर्मली क्या होता है, gaming mouse में आपका क्लिक भी आना चाहिए, तो इसमें आपको क्लिक ही साउंड फील कर सकते हो। एंड यू कैन सी कि लैग ना के बराबर है, कोई आप लैग नहीं फील कर सकते। You are feeling like you are actually playing with a very good mouse. Mouse का एक्सपीरियंस मैं तो बहुत वक्त से फील कर रहा हूँ यार, तुम लोगों के लिए बता रहा हूँ, बहुत अच्छा है। You will enjoy this mouse, कोई क्वेश्चन की बात नहीं है। और जिनके खराब होने की बात है भाई, तो खराब तो कोई भी चीज हो सकता है, चाहे आप लॉजिटेक का लो या रेजर का माउस लो। विक्ट्री हो गया भाई गेम, मेरे ख्याल से मैं अकेले ही खेल रहा था गेम, बट जो भी है आप लोगों ने देख लिया होगा कि इसका एग्जैक्टली, जो फायरिंग रेंज है, जो फायर कीज एंड ऑल है, वो काफ़ी अच्छा वर्क करता है। हाँ, इस की को नॉर्मली अगर आप esports गेम खेल रहे हो तो फायरिंग की को बैन किया जा सकता है, तो वो आप ध्यान दे लें कि अगर कंपटीशन काइंड ऑफ गेम खेल रहे हैं तो फायर की रैंडम की को ना यूज़ करें। और सारे कीज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं। एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम बस ये कि इसमें यार जो मुझे लगता है कि सॉफ्टवेयर सपोर्ट नहीं है। यार मैं सही बता रहा हूँ, सॉफ्टवेयर सपोर्ट आप वैसे भी बहुत कम यूज़ करते हो, एंटिल एंड अनलेस आपको मैक्रोज करना है एंड ऑल उसके हिसाब से डिसाइड करना है। Rest I personally love this mouse. Let's complete the game once more.
सो, इसमें आपको कुछ 500 जैसा कहते हैं तो ऑलमोस्ट 400 प्लस आपको Polling Rate मिल जाता है, जैसा मैंने टेस्ट किया अभी। तो ये Polling Rate एनफ होता है अगर आप कोई एक हाई एंड गेम खेलना चाहते हो, ठीक है। जो बड़े माउस होते हैं लॉजिटेक नॉल वो हज़ार more than thousand polling rate दे देते हैं, बट यार उसका प्राइस भी तो बहुत ज़्यादा हो जाता है। थर्टीन ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में I think this is one is a very good mouse. And final conclusion की अगर मैं बात करूँ ना दोस्तों, ये gaming mouse है, थोड़ा लाइटिंग इफेक्ट ऑल के साथ आप देख रहे हो, सो इसी से कंक्लूजन भी इस माउस का करते हैं। No doubt this mouse is good enough to be purchased. अगर आप एक वायरलेस माउस अपने टेबल या अपने Gaming Experience या इवन प्रोडक्टिविटी ऑफिस भी ले जाना चाहते हो, उसके हिसाब से बहुत अच्छा है। मैं कुछ का गुणगान नहीं कर रहा हूँ, ये माउस मैं यूज़ कर रहा हूँ काफ़ी वक्त से, और लोगों ने पूछा कि इसका डेडिकेटेड रिव्यू बनाओ, तभी मैंने मंगाया है और तभी मैंने इसको पहले भी रिव्यू किया था। तो आप इस माउस के को के साथ आंख बंद करके जा सकते हो, डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिल जाएगा।